मेरे प्यारे साथियों नमस्कार। आज की वीडियो में Rajasthan GK के 25 बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न लेके आए और ये सभी प्रश्न एग्जाम की दृष्टि से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आप लोग वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा। साथ ही रोजाना Rajasthan GK के ऐसे important question पाना चाहते हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको डेली Rajasthan GK के ऐसे important question की वीडियो मिलते रहेंगे। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, देश का दूसरा या फिर Rajasthan का पहला दूरदर्शन रिले स्टेशन कहाँ स्थापित किया गया? बहुत important question है, एग्जाम की दृष्टि से आप लोग याद कर लेना कि देश का, भारत का दूसरा और Rajasthan का पहला दूरदर्शन रिले स्टेशन जो कि कहाँ पे स्थापित किया गया, तो यह रावत भाटा चित्तौड़गढ़ के अंदर। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर टू की बात करें, फिरोज गांधी उचाहार ताप विद्युत परियोजना के अंतर्गत Rajasthan का कितना अंश है? बहुत important question है। फिरोज गांधी उचाहार ताप विद्युत परियोजना जिसके अंदर Rajasthan का हिस्सा है, जो कि कितना प्रतिशत अंश है, तो 81 मेगावाट। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करें, राज्य में सर्वाधिक पवन ऊर्जा कहाँ उत्पादित होती है? Rajasthan राज्य के अंदर सबसे ज़्यादा पवन ऊर्जा कहाँ पे उत्पादन किया जाता है, तो ये जैसलमेर के अंदर। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फोर की बात करें, Rajasthan में सौर ऊर्जा की सर्वाधिक संभावनाएं जो है किस जिले के अंदर है? Rajasthan के अंदर सौर ऊर्जा की जो सबसे ज़्यादा संभावना है वो है जैसलमेर, जैसलमेर के अंदर। और यहाँ पे आप कह सकते हैं कि पवन ऊर्जा कहाँ पे सबसे ज़्यादा उत्पादन होती है, तो ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा, जैसलमेर के अंदर सौर ऊर्जा की संभावनाएं सबसे ज़्यादा है। क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करें, आधुनिक Rajasthan का निर्माता जो है किसे माना जाता है? आधुनिक Rajasthan का जो निर्माता है मोहनलाल सुखाड़िया को माना जाता है। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। एग्जाम में प्रश्न तीन से चार बार अब तक पूछा गया है और ये आगे भी पूछा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं, निम्न में से हिंदू पद किसे कहा जाता है? हिंदू पद जो है किस शासक को हिंदू पद कहा जाता है? आप लोग उत्तर जरूर दीजिएगा और वीडियो के अंदर ईमानदारी से बताइएगा कि पच्चीस में से आपके कितने सही हुए, इससे आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी और आपको पता लग जाएगा कि आपकी तैयारी कैसी। आप लोग हर एक क्वेश्चन का आंसर जरूर कॉमेंट में बताइएगा। तो हिंदू पद कहा जाता है महाराणा सांगा को, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करें, जालोर का कश्मीर किसे कहते हैं? जालोर का जो कश्मीर है वो किसे कहा जाता है? तो बड़गांव या रानीवाड़ा, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर आठ की बात करें, अंग्रेजों ने सांभर झील पे पूर्ण नियंत्रण कब किया था? अंग्रेजों के द्वारा सांभर झील पे पूरी तरह से कंट्रोल जो है किस सन के अंदर हो गया था, या फिर अंग्रेजों के द्वारा सांभर पे जो है सांभर झील पे पूरी तरह से कंट्रोल किया गया था अट्ठारह सौ उनहत्तर या अट्ठारह सौ सत्तर में। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करें, बीकानेर में आज़ाद आज़ादी आंदोलन का जनक किसे माना जाता है? बीकानेर में आज़ादी आंदोलन का जो जनक है वो मग्गाराम वैद को माना जाता है। ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा।
क्वेश्चन नंबर टेन की बात करें, जमनालाल बजाज स्वयं को कौन सा गुलाम कहते थे? जमनालाल बजाज स्वयं को खुद को कौन सा जो है गुलाम कहते थे? यानी गुलाम नंबर चार, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह की बात करें, हरिभाऊ उपाध्याय ने महावीर प्रसाद द्विवेदी के साथ मिलकर कौन सी पत्रिका का संपादन किया था? हरिभाऊ उपाध्याय ने जो है महावीर प्रसाद द्विवेदी के साथ मिलकर कौन सी पत्रिका का संपादन किया था? तो सरस्वती पत्रिका का, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर बारह की बात करें, निम्न में से मास्टर आदित्येंद्र का शिष्य कौन था? इनमें से मास्टर आदित्येंद्र का जो शिष्य था वो था प्रताप सिंह भारत, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेरह की बात करें, कोटा महाराव व जालिम सिंह के मध्य मांगरोल का जो युद्ध हुआ था वो कब हुआ था? कोटा महाराव और जालिम सिंह के मध्य मांगरोल का जो युद्ध हुआ था वो हुआ था एक अक्टूबर 1821 को, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौदह की बात करें, जोधपुर में प्रथम जनगणना कब हुई थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम में प्रश्न कई बार पूछा गया है और वीडियो के अंत में आप सभी से एक मोस्ट important question पूछा जाएगा, उसका भी आप लोग उत्तर जरूर दीजिएगा। देखते हैं कितने बच्चे सही उत्तर दे पाते हैं। जोधपुर में पहली बार जनगणना हुई थी 1881 के अंदर, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह की बात करें, मेवाड़ हरिजन की स्थापना कब हुई थी? मेवाड़ हरिजन की स्थापना कब हुई थी? ये हुई थी 1941 के अंदर, ऑप्शन डी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सोलह की बात करें, हिंदी साहित्य समिति भरतपुर के संस्थापक कौन थे? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम में प्रश्न बन चुका है कि हिंदी साहित्य समिति भरतपुर के संस्थापक कौन थे? तो जगन्नाथ अधिकारी, ऑप्शन डी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह की बात करें, निम्न में से मीणा क्षेत्रीय महासभा की स्थापना कब हुई थी? मीणा क्षेत्रीय महासभा की स्थापना हुई थी सन 1933 के अंदर, ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह की बात करें, अट्ठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में फांसी पे चढ़ने वाला पहला राजस्थानी व्यक्ति कौन था? अट्ठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में फांसी पे चढ़ने वाला पहला राजस्थानी व्यक्ति था अमरचंद बाठिया, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस की बात करें, निम्न में हरिभाऊ उपाध्याय का जन्म कब हुआ था? हरिभाऊ उपाध्याय का जो जन्म है सन अट्ठारह सौ बानवे में हुआ था, ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर बीस की बात करें, अग्निबाण समाचार पत्र का प्रकाशन जयप्रकाश नारायण द्वारा कब किया गया? अग्निबाण समाचार पत्र का प्रकाशन जयप्रकाश नारायण द्वारा सन 1936 में किया गया, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस की बात करें, निम्न में से 1200 ईस्वी का सबसे पुराना फारसी लेख कहाँ स्थित है? 1200 ईस्वी का सबसे पुराना फारसी लेख जो कि अजमेर के अंदर है, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा।
क्वेश्चन नंबर बाईस की बात करें, निम्न में से मेवाड़ की रानी कर्णवती के जौहर की जानकारी किससे प्राप्त हुई थी? मेवाड़ की रानी कर्णवती के जौहर की जो जानकारी है वो किससे या किस आधार पर प्राप्त हुई थी? तोपुर का एक ताम्रपत्र था जो कि 1535 ईस्वी में, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेईस की बात करें, निम्नलिखित में से 1713 ईस्वी का दक्षिणामूर्ति लेख कहाँ स्थित है? निम्न में से 1713 ईस्वी का दक्षिणामूर्ति लेख जो है कहाँ पे, किस जिले के अंदर है? जोधपुर, उदयपुर, भरतपुर या जयपुर? सही उत्तर आप लोग कमेंट में बताइएगा। तो ये उदयपुर के अंदर है, ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस की बात करें, मूर्तिकला के सिद्धहस्त सोमपुरा जाति के शिल्पी मूलतः कहाँ से संबंधित है? मूर्तिकला के सिद्धहस्त सोमपुरा जाति के शिल्पी कहाँ से हैं? तो ये बांसवाड़ा से, ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस की बात करें, निम्न में से राव लूणकरण को कलयुग का कर्ण कहाँ वर्णित किया गया है? राव लूणकरण को कलयुग का कर्ण कहाँ वर्णित किया गया है? तो रायसिंह के जूनागढ़ शिलालेख में, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। चलिए दोस्तों बात करेंगे आज का मोस्ट important question आप सभी के सामने। इसका आंसर आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइए। अगर आपको उत्तर नहीं पता है तो अभी आप लोग कोशिश ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। देश में खनिज उत्पादन की दृष्टि से Rajasthan राज्य का कौन सा स्थान है? देश के अंदर खनिज उत्पादन की दृष्टि से Rajasthan राज्य का स्थान है। सही उत्तर आप लोग कमेंट में बताना और ये भी बताना कि 25 में से आपके कितने सही हुए, ईमानदारी से कमेंट कीजिएगा। किसी भी क्वेश्चन को लेकर कोई डाउट और राय या सुझाव देना आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है लाइक कर देना और डेली ऐसे ही Rajasthan GK के important question पाना चाहते हैं चैनल को आज ही सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाइएगा। And thank you, best of luck, bye bye.